Hi guys, welcome to mummy's kitchen. तो हमने रख लिया है लोहे की कढ़ाई और अच्छे से हो गई है गरम और हमने पतला चूड़े वाला पोहा उस, उसको अच्छे से छलनी से छान के और उसको हमने कढ़ाई में डाल दिया है। और एक किलो पोहा है जो हमने अच्छे से सारा पोहा भून लिया है। तो बस उसको हमने निकाल लिया है एक छलनी में और उसको हमने रख दिया है ठंडा होने का और एक कढ़ाई का हमने सारा निकाल दिया है कचरा और एकदम से क्रिस्पी सा, एकदम क्रिस्पी हो गया है पोहा ठंडा होने के बाद। तो हमने वही कढ़ाई में हमने डाल दिया है ऑयल। ऑयल गर्म होने के बाद में हमने इसमें डाल दी मकाई पोहा, इसको बोलते हैं मकाई पोहा। तो हमने इसको मकाई पोहे का एक पैकेट मिलता है, बस वो पैकेट में हमने एक पैकेट मकाई पोहे को अच्छे से कर दिया है फ्राई। इसको अच्छे से फ्राई करने के बाद में हमने उसी में डाल दिया जो हमने पतला पोहा फ्राई करके रखा। तो बस हमने एक सूखा खोबरा हमने इसको अच्छे से एक पाव एक पाव सूखा खोबरा हमने अच्छे से तेल गरम है तो उसी में तेल गैस धीमी आंच में इसको अच्छे से गोल्डन होने तक फ्राई करना है। तेज़ आंच में अगर जल जाएगा या फिर अंदर कच्चा रह जाएगा तो बस हमने सेंगदाने को भी उसी तरह धीमी मीडियम आंच में ही फ्राई किया है। तो बस इसको अंदर तक अच्छे सेकने के लिए धीमी आंच में या फिर मीडियम आंच में ही सेकना है। तो बस खोबरे को और सेंगदाने को हमने इसमें डाल दिया है पोहे में और ये ये भुना हुआ चने की दाल है या फिर फुटाना है, इसको भी हमने एक पाव डाल दिया है और सेंगदाना भी एक पाव हमने डाल दिया और ये हमने फ्राई कर लिया है थोड़े से काजू। तो हमने डाल दिया काजू को भी इन सब के साथ में और हम फ्राई कर लेंगे कड़ी पत्ता और हरी मिर्च बारह तेरह हमने बीच में से चीर लगा के इसको कटिंग करके फ्राई कर लिया।
इसमें डाल देंगे अक्खा धनिया दरदरा सा कूट के, एक चम्मच अक्खा धनिया हमने इसमें कूट के डाल, दो चम्मच जीरा, चम्मच तिल, चम्मच अजवाइन, दो चम्मच बड़ी सौंफ, हमने सारे इसमें दो दो चम्मच अच्छे से डाल दिया है और अच्छे से इनको भी हम भून लेते हैं ताकि ये अच्छे से क्रिस्पी बन सके। और हमने डाल दिया है नमक स्वाद अनुसार। नमक डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच भर के हल्दी और हल्दी डालने के बाद हमें अच्छे से इनको मिक्स कर देना है, ठीक है। हल्दी नमक अच्छे से मिक्स होने के बाद हमने जो सेंगदाना, खोबरा और फुटाने की दाल हमने मिक्स करके रखा है, बस इनको डाल के अच्छे से इसमें हमें कर लेना है फ्राई एक टाइम और हम अच्छे से इसको फ्राई कर देंगे और डाल देंगे इसमें दो चम्मच शक्कर। आपकी इच्छा है तो डालो, नहीं तो नहीं, क्योंकि जो चूड़ा मैं बनाती हूँ सबको पसंद आता है तो मैंने हमेशा इसमें शक्कर डाल के ही बनाती हूँ। तो आप भी आपको अच्छा लगता होगा मेरा चूड़ा तो बहुत ही आप इसमें दो चम्मच शक्कर ज़रूर डाल देना। एक किलो पोहा हमने लिया था तो उसके हिसाब से सारे मसालों के हिसाब से हमने दो चम्मच शक्कर इसमें डाल दिया। बस इसमें डाल के सारा फ्राई वाला मसाला हम डाल देंगे पोहों में और पोहे को अच्छे से हमें कर देना है मिक्स।
थोड़ा थोड़ा करके हमें फ्राई वाले चीज़ें इसमें डालना है और अच्छे से इसको कर देना है मिक्स। ये मेरा छोटा सा पड़ गया टोप तो मैं डाल लेती हूँ इसको डब्बे में और इसमें अच्छे से नीचे ऊपर कर डब्बा मैंने हाथ में लेके अच्छे से सारा कुछ अच्छे से मिक्स कर दिया था, ठीक है। तो चम्मच भी मैंने बाजू में रख दिया था बाद में, फिर एकदम अच्छे से मैंने इसको एकदम उठा के डब्बे को हाथ में एकदम मिक्स किया तो फिर जाके इतना कलर मज़ेदार वाला कलर आ गया चूड़े का, ठीक है।
तो ये चूड़ा मेरे पिछले साल मैंने बनाया था तो मेरे पास वीडियो रखा हुआ था तो मैंने आपको अभी दिखा दिया, क्योंकि इस साल मैं दिवाली में कोई चीज़ बनाने वाली नहीं हूँ, क्योंकि मेरी सबसे प्यारी बहन इस दुनिया से चली गई है मुझे छोड़ के। तो इसीलिए आप सब हैप्पी दिवाली है आपको और मेरे लिए भी, मेरी बहन के लिए भी ज़रूर दुआ करना। तो मिलते हैं कुछ टेस्टी मज़ेदार रेसिपी में। तो चलो आप लोग दिवाली मनाएं, सबको हैप्पी दिवाली। मिलते हैं कुछ टेस्टी मज़ेदार रेसिपी में। बाय।